अलो, नमस्कार मैं हुझे और मैं आपको साथ गयता हूँ मेरे चनल Tech Talk Tips में आज मैं आपको ऐसे प्रोजेक्ट के बारे में बताना जा रहा हूँ जो नुजिलेंड में 2013 से चल रहा है और इस प्रोजेक्ट का नाम है प्रोजेक्ट रूट और यह Google X की company के द्वारा चलाय कर रहा है अब मैं आपको बताऊंगा कि project loan है तो project loan ऐसा एक mission है जो रूलर एडियास होते है या remote access area आते है और आप इंटरनेट वोई किया है और यह सारे LTE networks में काम करता है अब मैं आपको बताऊंगा कि उसका working principle क्या है तो यह work दे सकता है तो how it works अब मैं आपको बताऊंगा कि इसमें एक launching pad होता है तो launching pad में सारे जो balloons होते हैं वो balloons sky में पहुचा दिया जाते हैं स्काय की स्काय तक की हाइट होती है कुछ 20 किलोटर तक की हाइट होती है अब यह जब balloons sky में पहुचाते हैं तब यह balloon जो ground जो भी service provider से उसको उन लोगों को एक access code दिया जाता है तो वो access code के द्वारा यह सारे जो service provider से वो सब भी balloon के साथ connect हो जाते हैं फिर वो balloon दूसरे सारे balloon के साथ interrelated हो जाता है अब interrelated हो जाते हैं सभी तभी वो सभी जगा पे वो internet प्रवाइट कर देते हैं फिर वो हमें हमारे मोबाइल्स में एल्दी मोबाइल्स में चिनल दे रहे हैं और यह without fiber optics होता है तो यह बहुत ही फाइदे का रहे हैं अब मैं आपको बताऊंगा कि यह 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 चंट हो बारिस हो या दूप हो स्टे से भी emotion हो इसमें वो से सकता है तो इसकी toughness बहुत ज्यादा है तो वो सारी situation में वो यह work कर सकता है तो यह एक work की main फाइदा है इस project अब मैं आपको बताऊने जा रहा हूं इसके components के बारे मैं बताऊं इससे पहले मैं आपको project loan के बारे लोन की picture देखने जाता हूं तो loan की picture आप लेख सकते हैं तो यह है इसके प्राइब आपको बताऊंगा इसके components के बारे में इसके चार components है तो चार कौन से कौन से components है तो first component जो है वो है transceivers तो transceivers क्या करता है तो transceivers यह काम करता है जो भी service provider से वहां से वो net ले लेता है और फिर बाज में वो net जो है वो सारे हमारे LTE networks पे आजाता है अब मैं आपको बताऊंगा दूसरा component के बारे में दूसरा component इसका नाम है solar battery solar battery क्या करती है के daylight में जो भी है वो energy store कर लेती है बैटरी में फिर जब रात होती है तब ही बलून को उड़ाने के लिए जो भी energy need चाहिए वो बैटरी दे रेता है बलून हो अब मैं आपको बताऊंगा तीसरे component के बारे में तीसरा component का नाम है parachute तो पेराशूट हावी तो पेराशूट में क्या इसकी क्या जरूद हो गई इस बलून में तो पेराशूट जो भी landing कराना होता है बलून का तब भी वो use होता है safely landing कराने के दे भी use होता है अब यह पेरा प्रेट जो नीचे बेटे होए operator से वह सारे control और command देते हो और इसका tracking परेखिंग चलू होता है यह बलोन से connected होते हैं और अब मैं आपको बताने जागा रहा हूं इसके फायदे क्या क्या है तो पहला फायदा है कि जो भी दूर्गम इलाके है कि जहाँ पे भी net नहीं आता ह तो वह जगा पे वह सारे connectivity पूर्चा दी जाते है इस परणों के द्वारा अब मैं आपको बताने जाओंगा दूसरा फाइदा क्या है तो दूसरा ये फाइदा है कि कोई भी नेचर डिशास्टर वारे जो एरिया है होते है वहां पे भी नेट किया जा सकते थर्ड क्या है तो तो इससे कि वह सभी components की जरूरत नहीं होती है ज्यादा तो यह सारे चीड हो जाता है आपको मेरे प्रोजेक्ट के परे में अच्छे से जानकारी मिल गई होगी और मैं ऐसे ही कोई नए प्रोजेक्ट हो या नहीं कोई जानकारी हो या नहीं टेक वीडियोस हो तो मैं आपक पर लिख सकते हैं नहीं तो आप मेरे सोचल नेटवर्ट क्रीन पर भी mail कर सकते हो या message कर सकते हो वो सारे description में दिये गए होए है तो धन्यवाद और आपके दिन सुबूद